Welcome back to my YouTube channel world literature. आज टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है sanskrit literature में बहुत important topic Kavyamimasa by Rajasekhara. इनका ये जो टॉपिक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है sanskrit literature में, इंडियन क्लासिकल literature में। और साथ ही साथ अगर हम इसके इंट्रोडक्शन की बात करें तो ये एक, एक ऐसा वर्क है sanskrit literature में तो इम्पोर्टेंट है, साथ साथ उसमें एज अ पोइटिक्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर इसके जॉनरा की हम लोग बात करें तो ये एक लिटरेरी थ्योरी है संस्कृत में या फिर क्रिटिसिज्म है, और इसको अलंकरा शास्त्रा भी कहा जाता है, मतलब कि the study of poetic ornamentation and aesthetics, कि जो पोइट्री है उसको किस तरह से लिखा जाता है, पोइट्री की ऑर्नामेंटेशन कैसे होती है, और पोइट्री में जो एस्थेटिक्स, जो फीलिंग्स होती हैं, जो ऐसी हमें जिसमें आर्ट नज़र आता है, वो फीलिंग्स जो होती हैं उन सब चीज़ों को जो है वो इसमें डिस्कस किया गया है। और साथ ही साथ अगर हम इस ओवरऑल वर्क की बात करें तो इसमें आर्ट और साइंस की बात की गई है संस्कृत पोइट्री में और ड्रामा में, कि जो ड्रामा है संस्कृत उसमें आर्ट का क्या रोल है और वो किस तरह से डेवलप होता है, और साइंस का क्या रोल है ड्रामा और पोइट्री में और किस तरह से वो डेवलप होता है। अब आते हैं अपने राइटर की तरफ। राइटर को हम लोग अगर डिस्कस करें तो Rajasekhara जो कि हमारे इसके राइटर हैं, संस्कृत स्कॉलर थे, ड्रामाटिस्ट थे, पोइट थे और एंशिएंट इंडिया से बिलोंग करते थे। और नाइन्थ और टेंथ सेंचुरी इनका इरा है जिसमें इनका लिटरेरी करियर जो है वो डेवलप हुआ और इन्होंने अपने जो sanskrit literature में अपना कंट्रीब्यूशन दिया, इंडियन क्लासिकल literature में इन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया। इन्होंने ना ही सिर्फ इस तरह के वर्क्स लिखे लिटरेरी, बट राइटर के साथ साथ ये एक एजुकेटर भी थे और कोर्ट पोइट थे। और इन्होंने ये वर्क्स जो लिटरेरी थ्योरी लिखी है इसलिए लिखी है ताकि वो बता सकें कि एक पोइट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं, एक राइटर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं और एक राइटर का रोल क्या होता है जब वो एक लिटरेरी वर्क लिख रहा होता है। कोई भी novel, story, literary theory, poetry, poem, जितना भी कुछ है हमारे जॉनराज डिफरेंट, जब वो लिख रहा होता है तो उसका रोल क्या होता है। अब आते हैं हमारा आज का जो टॉपिक है Kavyamimasa, इसका हम chapter 4 and 5 जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। इन दोनों चैप्टर्स को स्टार्ट करने से पहले अगर तो आपके पास एक कॉपी और पेंसिल नहीं है तो आप उसको ले लें, क्योंकि इसमें जो पॉइंट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उनके जो नाम है वो संस्कृत में है, उसकी ट्रांसलेशन भी जो है वो हम करेंगे साथ साथ और इसको अच्छे से जो है वो अब डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो है वो हमारे पास चैप्टर नंबर 4 है जिसका टाइटल है, ये ऊपर संस्कृत में इसका लिखा हुआ है और नीचे इसकी ट्रांसलेशन दी हुई है, जिसको लैंग्वेज, वर्ड एंड सेंटेंस कहा जाता है। ऊपर इसकी संस्कृत में ओरिजिनल जो लैंग्वेज है और नीचे इसकी english ट्रांसलेशन है इस टाइटल की। तो चैप्टर 4 में हम लैंग्वेज को डिस्कस करेंगे, वर्ड को डिस्कस करेंगे और सेंटेंस को डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ इस चैप्टर में जो जो स्टूडेंट्स की टाइप्स हैं उनको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, और जो हम लोग जब लैंग्वेज वर्ड और सेंटेंस को चूज़ करते हैं तो उसमें जो रोल होता है जिन चीज़ों का, हम उसको भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमारे पास इस चैप्टर में डिस्कस किया गया है, कहते हैं राइटर के जो स्टूडेंट होता है उस पर डिपेंड करता है, उसकी कैपेसिटी पे डिपेंड करता है कि वो किस तरह से साइंस और पॉलिटिक्स को जो है वो स्टडी करता है। इसको उन्होंने कैटेगराइज किया है। कैटेगराइज किस में किया है? सबसे पहले है बुद्धिमान, जिसको इंटेलिजेंट पर्सन कहते हैं हमारी नॉर्मल लैंग्वेज में, english लैंग्वेज में। उसके बाद है दुर्बुद्धि, जिसको लेस इंटेलिजेंट कहते हैं। ये दो टाइप्स हो गई स्टूडेंट्स की। उसके बाद कहते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ शक्ति इन्होंने दिया। उसके बाद जीनियस जिसको कहा जाता है, और उसके बाद प्रतिभा पोइटिक इमेजिनेशन को कहते हैं, और व्युत्पत्ति इसको कल्चर कहते हैं, या फिर किसी चीज़ में हम लोग जिसमें डिफरेंस कर सकें या हम चूज़ कर सकें उसको कहते हैं व्युत्पत्ति। ये हो गया। और उसके बाद हमारे पास है अभस्या, जिसको प्रैक्टिस कहते हैं। अब इन सब जो टर्म्स को मैंने आपको बताया है, ये हमारे किस तरह से इसका कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया है। कहते हैं कि जो शक्ति होता है ना, जीनियस, वो सबसे पहले प्राइमरी सोर्स ऑफ पोइट्री होता है। हम जब कोई पोएम लिखते हैं, पोएम लिखने के लिए एक पर्सन होता है जो कि जीनियस होता है, उसको शक्ति कहा जाता है। अब वो जो शक्ति है वो क्या करता है, राइज, उसके बाद आता है प्रतिभा। अब जो प्रतिभा होता है पोइटिक इमेजिनेशन, मतलब कि शक्ति के पास उसके माइंड में पोइटिक इमेजिनेशन हुई, मतलब कि प्रतिभा उसके माइंड में हुई, और उसके बाद क्या हुआ, व्युत्पत्ति, मतलब कि कल्चर, उसने क्रिटिकल थिंकिंग की, कल्चर को सोचा, बैकग्राउंड को देखा, नेचर को देखा, इस सब चीज़ों को क्या किया एक राइटर ने, एक पोइट ने अंडरस्टैंड किया। अब अंडरस्टैंड करने के बाद उसने क्या किया, अभस्या किया। अभस्या क्या किया, उसने प्रैक्टिस की उन स्किल्स की जो उसने पोइट्री में यूज़ की, उसने इमेजिनेशन आई, उसने पूरी एक पोइम सोची, उसने उसमें सेंटेंस सोचा, ग्रामर सोची, और उसके बाद उसने उसकी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दी। कहते हैं कि एक जो पोइट होता है वो इन सब सिचुएशन से गुजरता है, और एक पोइट जो है वो इन, उसको इन सब सिचुएशन से जो है वो गुजरना भी चाहिए। उसके बाद इन्होंने डिफरेंस दिया है बुद्धिमान और दुर्बुद्धि के। एक जेंटलमैन होता है और एक होता है जिसके अंदर कम नॉलेज होता है। ये दोनों जो हैं वो इनके अंदर उन्होंने डिफरेंस किया है। कहते हैं कि जो इन दोनों के जब हम लोग डिफरेंस करते हैं ना, मतलब कि हम लोग देखते हैं कि किसी में नेचुरल टैलेंट होता है, वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, वो नॉवल स्टोरी या फिर literature या कोई भी मैथमेटिक्स का क्वेश्चन भी हो तो वो बहुत जल्दी सॉल्व कर लेता है। और उसके बाद दुर्बुद्धि जो कि उसके पास इतनी नेचुरल टैलेंट नहीं होता, इंटेलिजेंस नहीं होता, उसको मास्टरी नहीं होती चीज़ों पर, तो वो कम अंडरस्टैंड करता है। मतलब कि पोइट्री जो लिखना है या फिर पोइट्री को समझना है उसके लिए इंटेलिजेंस का होना भी ज़रूरी है। साथ ही साथ इसकी दो कैटेगरीज उन्होंने डिवाइड की हैं। उसके बाद इन्होंने जब ये डिफरेंस दे दिया, डिफरेंस देने के बाद इन्होंने बात की है करियायत्री की और भवायित्री की। करियायित्री में कहते हैं कि जो पोइट्री होती है ना उसको क्रिएट किया जाता है, मतलब कि करियायित्री कि किसी के पास अगर एबिलिटी है कि वो पोइट्री को क्रिएट कर सके, उसको सोच सके, तो उसको करियायित्री कहा जाता है। और दूसरा भवायित्री मतलब कि डिस्क्रिमिनेटिव, मतलब कि हम कह सकते हैं कि जो पोइट्री को अंडरस्टैंड कर सके और उस पर क्रिटिक कर सके कि हाँ राइटर ने इसमें ये कहा है, ये गलत है, ये अच्छा है, मतलब कि पोइट्री को जज कर सके, इस एबिलिटी को भवायित्री कहा जाता है। उसके बाद इन्होंने डिस्कस किया है व्युत्पत्ति के बाद है फिफ्थ चैप्टर, ये इसका संस्कृत नेम है और उसके बाद नीचे जो है वो इसका ट्रांसलेटेड नेम जो english में है वो है व्युत्पत्ति and maturity in poetic expression. Actually में इसमें इन्होंने ये डिस्कस किया है फिफ्थ चैप्टर में कि जो पोइट होता है उसके अंदर मैच्योरिटी कैसी आती है, मतलब कि जैसे वो लिखना स्टार्ट करता है तो वो जो लिखते लिखते उसको कई साल जब गुजर जाते हैं तो वो किस तरह से सीखता है, डेवलपमेंट उसमें कैसे होती है, उसकी स्किल्स इम्प्रूव कैसे होती हैं। अब उसके बाद व्युत्पत्ति में इन्होंने सबसे पहले उसकी डेफिनेशन को डिस्कस किया है। कहते हैं कि व्युत्पत्ति वो होता है जिसके अंदर ये एबिलिटी हो कि वो डिफ्रेंशिएट कर सके कि मुझे अपनी पोइम में, अपने कंटेंट में क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए, जो चूज़ कर सके इन सब चीज़ों को, जो क्रिटिकल थिंकिंग कर सके और एस्थेटिक जजमेंट कर सके। उसके बाद इन्होंने पोइट्स की कुछ क्लासिफिकेशन की कि कितने टाइप्स के जो है वो पोइट्स होते हैं। सस्त्रा कवि स्कॉलर पोइट को कहते हैं, काव्या कवि पोइटिक पोइट को कहते हैं, और उसके बाद इसको इन्होंने एट सब कैटेगरीज में भी डिवाइड किया है। सबसे पहले हमारे पास है सस्त्रा कवि, यानी कि जो स्कॉलर हो, मतलब कि जो हाई लेवल का कंटेंट लिखे कोई, जैसे मतलब कोई हाई लेवल का literature लिखे, कोई स्टोरी लिखे, उसको कहा जाता है सस्त्रा कवि संस्कृत में। और उसके बाद इन्होंने कहा है कि कव्या कवि, अब जो पोइटिक पोइट होता है ये होता है, इसके अंदर एबिलिटी होती है, इसके अंदर ये खूबी होती है कि वो आर्टिस्टिक और एस्थेटिक जो एस्पेक्ट्स होते हैं पोइट्री के उनको अंडरस्टैंड कर सकता है। वो देख सकता है कि पोइट्री के अंदर जो डीप मीनिंग है वो क्या है, और साथ ही साथ पोइट्री के अंदर जिस चीज़ ने खूबसूरती लेके आनी है वो कौन से एलिमेंट्स हैं। ऐसे राइटर को काव्या कवि कहा जाता है। उसके बाद इसको इन्होंने सब कैटेगरीज में डिवाइड किया। काव्या कवि को कहते हैं कि इसमें डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ पोइट्री को देखा जाता है, कंपोजिशन को, वर्ड को, चॉइस को, मीनिंग को, पोइटिक डिवाइसेस को, स्टाइल को, सेंटिमेंट को, पोइटिक स्कूल्स को, और साथ ही साथ इंटीग्रेशन ऑफ स्कॉलरली कंटेंट के मतलब जितने भी स्कॉलर्स हैं उनके कंटेंट को इंटीग्रेट किया जाता है, आपस में जो है वो जमा किया जाता है। उसके बाद इन्होंने जो है वो थर्ड कैटेगरी बताई है उभया कवि। उभया कवि वो होता है जो कि शस्त्रा कवि भी हो और काव्या कवि भी हो, मतलब कि जो स्कॉलर पोइट भी हो और पोइटिक पोइट भी हो, दोनों मिलकर जो हैं वो उभया कवि बन जाता है। मतलब कि जिसके अंदर दोनों की वर्सटैलिटी हो और कॉम्प्रिहेंसिव मास्टरी हो। अब ऐसा जब बंदा होगा तो क्या बनेगा, कविराज उसके बाद बनता है। इसके बाद कविराज उसको कहा जाता है king of poets. King of poets को अगर हम लोग कवि राजा जो कि किंग ऑफ पोइट्स होता है, इसको टाइटल जो है ना ये खुद इनके पास जो कि हमारे आज के वर्क के जो लिटरेरी थ्योरी हम लोग पढ़ रहे हैं या लिटरेरी क्रिटिसिज्म, Rajasekhara को जो है वो कहा जाता था किंग ऑफ पोइट्स। इसी चीज़ को कहते हैं कि जब हम लोग इस चीज़ को अचीव करना चाहते हैं ना कि एक पोइट एक राइटर होता है, मतलब एक छोटे लेवल से, जैसे हम एक स्कूल में पढ़ रहे होते हैं हम नर्सरी लेवल से, उसके बाद जब हम लोग एक हाईएस्ट लेवल पे जाना चाहते हैं, मतलब हम लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं, मास्टर्स कर लेते हैं, तो वो क्या होता है, हमारा हाईएस्ट लेवल होता है, वो हमारी किंगशिप होती है किसी भी चीज़ को कि हमने ट्वेंटी थ्री इयर्स या ट्वेंटी फाइव ईयर्स एक education ली है, हमने एक डिग्री में मास्टर किया है, तो उस चीज़ को क्या कहते हैं। इसी तरह एक राइटर जो है वो इन सभी सिचुएशन से गुजरता है, यानी कि जब वो पोइट्री लिख रहा होता है as a poet, as a writer, उसकी पोइट्री में हमें कंपोजिशन, लैंग्वेज, उन सभी स्टेजेस से वो गुजरता है और उसके बाद स्टेजेस से गुजर कर एक जो राइटर होता है वो शस्त्रा कवि हाई लेवल से, उसके बाद कव्या कवि पोइटिक पोइट से उभया कवि और उसके बाद कवि राजा बन जाता है, जिसको किंग ऑफ पोइट्स कहा जाता है। I hope कि आपको आज का ये लिटरेरी थ्योरी, आज का ये लिटरेरी क्रिटिसिज्म जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके देखा करें। Thanks for watching.